हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, मेरे डायनासोर के बच्चे जिस स्कूल में पढ़ने के लिए जाते हैं ना भाई, उस स्कूल की टीचर एक बहुत ही बड़ा शैतान बन चुकी है। और इस शैतान को हम लोग बोलते हैं ईविल नन भाई, जो कि एक भूतिया औरत बन चुकी है, जो बच्चों को पकड़कर भाई खा जाती है या फिर उनको मार डालती है। अभी मेरे को भी नहीं पता कि भाई ये स्कूल ना जाने का बहाना बना रहे हैं क्या। क्या तुम्हारे स्कूल में सच में भूतिया औरत आ गई क्या भाई?
हाँ मालिक, हमारी टीचर शैतान बन चुकी है, वो हमें मार ही डालेगी।
दोस्तों लगता है कि ईविल नन ने इन बच्चों को बहुत ज़्यादा डरा दिया है। ये लोग तो भाई काफ़ी ज़्यादा डर चुके हैं, लेकिन अभी डरने की जरूरत नहीं है तुम सबको, ठीक है? मैं आ चुका हूँ। हम लोग तुम्हारे यानी जो टीचर के अंदर शैतान घुस गया है ना, उसको मार डालेंगे। ओ बिट्टू सुन मेरी बात ध्यान से सुन, हमारे यानी छत के ऊपर दो टैंक रखे हुए, वो भी काफ़ी ज़्यादा शक्तिशाली। हम लोग उस विलेज को ही उड़ा डालेंगे, फिर देखते कि वो भूतिया औरत तुम लोगों को कैसे मारती है। मैं भी तो देखूँ ना भाई कि वो कैसे यहाँ पे आती है। लेकिन एक सेकंड, तुम लोगों को उड़ना भी सीखना पड़ेगा सबको। यानी एक ट्रिक है भाई, हम लोग उस ट्रिक की मदद से हवा में उड़ सकते हैं। और इविल नन तो क्या भाई, कोई भी शैतान हमें नहीं पकड़ सकता। बिल्कुल इसी तरीके से। वाह भाई काफ़ी ज़्यादा मस्त है भाई ये तो। लेकिन हम लोग बिल्डिंग के अंदर कैसे जा रहे हैं? बस कर भाई, मेरे को इतनी भी ऊपर नहीं जाना, सच में डर लग रहा है भाई। ये तो बिल्डिंग के ऊपर भी आ गई। बस कर प्यारी, हमें इतनी भी ऊपर नहीं जाना है यार, यहाँ से गिरे तो भाई हमारे हाथ पैर टूट जाएंगे। वैसे भाई यहाँ से पूरी की पूरी बिल्डिंग्स दिख रही है, पूरी सिटी दिख रही है, और यहाँ की हवा भी काफ़ी तेज है। चलो भाई अभी नीचे उतरते जल्दी से। वैसे ही भाई हमें ईविल नन को मारने के लिए जाना है ना। अभी प्यारी नीचे कैसे उतरेगी मुझे बताना। तो दोस्तों हम लोग नीचे आ चुके हैं, सीधा वहां से जंप लगा के, क्योंकि भाई उसमें नीचे उतरने का ऑप्शन ही नहीं आता है। वैसे यहाँ पे देखो भाई, इन लोगों ने टैंक नीचे उतार लिए हैं और इन सब ने अपने कंधों पर टैंकों को उठा लिया है। वाह भाई, ये लोग तो उस शैतान को मारने के लिए बहुत ज़्यादा उत्साहित है। चलो भाई ठीक है, यहाँ पे इन दोनों ने एक टैंक को उठाया है, यानी इनका टैंक काफ़ी ऊपर तक है और ये आराम से लेके भी जा सकते हैं। वैसे भाई यानी इस तरफ देखो, ये तो अकेला उठाया हुआ है, इससे ठीक से उठ भी नहीं रहा है, बेचारा दब जाएगा। यार ये बिट्टू कहाँ पे गया? बिट्टू यार तू इतनी भी ज्यादा काम चोरी मत किया कर, देख वो तेरी बहन अकेली उठा रही है, उसके पास में जा और तू भी उठा के आना, ठीक है? चलो भाई अभी टैंक तो एकदम रेडी हो चुके हैं और हम लोग जा रहे हैं उस शैतान को मारने के लिए। बस मैं पुलिस वालों को कॉल कर दूं। दोस्तों उसने हमारे पुराने घर पर भी हमला किया था ना, उसको इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। यानी उसने मेरी बाइक्स को आग के हवाले कर दिया और मेरे घर के सामान को भी जला दिया। अभी मैं उसको नहीं छोड़ूंगा, वो कितनी भी ज़्यादा बड़ी शैतान क्यों रहा हो। चल प्यारी, तुम्हारी टीचर को सबक सिखाते हैं। यानी तुम्हारी टीचर थोड़ी है भाई, वो तो एकदम शैतान बन चुकी है। चल रेडी हो जाओ। दोस्तों इन टैंकों को लेके आना, हम लोग तो वैसे भी उड़ के जाने वाले हैं। क्यों प्यारी, उड़ेगी ना फिर से?
अभी ये उड़ेगी और आ जाना तुम लोग, ठीक है। पुलिस वाले भी आने वाले हैं उस शैतान को पकड़ने के लिए, बस तुम्हारे टैंकों की जरूरत पड़ेगी भाई, इसलिए लेके जरूर आना। तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं यानी उसी विलेज में जहाँ पे वो शैतान रहता है, यानी इविल नन रहती है। अभी मैं उड़ के आ गया हूँ भाई, यानी उनसे काफ़ी पहले ही आ गए हम लोग, और वो लोग तो अभी पीछे हो गए। हम लोग नीचे भाई तभी जाएंगे जब पुलिस वाले या फिर मेरे डायनासोर के बच्चे वो टैंक लेके आएंगे ना, तभी हम लोग नीचे जाएंगे, वरना तो भाई वो हमें पकड़कर मार डालेगी या फिर किडनैप भी कर सकती है। ऐसा ही कुछ है। बस प्यारी अभी इतने भी ऊपर मत जा। और आप लोगों को मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो भाई जल्दी से इस वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई। सब्सक्राइब करते ही आप लोग lucky engineer चैनल के सदस्य बन जाओगे, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और पिछली वीडियो में जिन्होंने भी कमेंट किए थे उन लोगों को शॉर्ट आउट मिलेगा वीडियो के अंत में, इसलिए बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। तो दोस्तों हम लोग काफी ऊपर आ चुके हैं भाई, मेरे को इतनी भी ऊपर नहीं आ रहा था, मेरे को मारना है इविल नन को और ये नीचे भी नहीं जाता है, इसमें कोई ऑप्शन ही नहीं आता है, इसलिए मेरे को यहाँ से नीचे उतर कर भाई अपनी हड्डी पसली तुड़ानी पड़ती है। जो भी हो बस मर मत जाना। तो दोस्तों हम लोग नीचे आ चुके हैं। वैसे इतनी ऊपर से गिरने के बाद में भाई कोई बच नहीं सकता, लेकिन मेरे पास में स्टिक बॉम्ब थे ना भाई, यानी मेरे शरीर से चिपके हुए, तब मैं बच गया। और यहाँ पे देखो भाई पुलिस वाले तो आ चुके हैं, लेकिन अभी तक मेरे डायनासोर के बच्चे नहीं आए भाई उन टैंकों को लेकर। पता नहीं वो कहाँ पे भाई, यानी काफी भारी होते ना टैंक, इसलिए शायद नहीं आए होंगे। और ये प्यारी किधर जा रही है भाई, यानी पुलिस वालों के पास में मत जा, ये मारेगी थोड़ी। अरे भाई इनको मत मार देना, वरना ये तुझे और मुझे दोनों को मार देंगे उस इविल नन से पहले। वैसे प्यारी समझदार है भाई, खाएगी थोड़ी। ये देखो नहीं खा रही है। और ये पुलिस वाला मेरी तरफ गन तान ली भाई इसने तो। अरे नहीं खाएगी भाई, ये डायनासोर की बच्ची नहीं, यानी ये नहीं खाती है। वो दूसरे डायनासोर यानी बिट्टू है भाई, वो पुलिस वालों को भी खा जाता है, लेकिन ये समझदार है, ये नहीं खाएगी। चलो भाई पुलिस वाला तो अपना काम कर रहे हैं, यानी वो पता नहीं कब मारेंगे भाई, पता नहीं किसका इंतजार कर रहे हैं वो पुलिस वाले, और मुझे यानी मेरे से इंतजार नहीं होता है। वैसे कहाँ पे छिपी होगी इविल नन, इतने सारे घर है यहाँ पे, इनमें से कौन से घर के अंदर छिपी होगी पता नहीं भाई। एक एक घर के अंदर यानी घुसकर चेक तो नहीं कर सकते हम लोग। ये देखो भाई इसमें तो नहीं है यार, यहाँ पे तो ढेर सारे घर है, हम लोग कैसे ढूंढेंगे उस इविल नन को। और भी पुलिस वाले आ रहे, तभी मैं सोचूं कि भाई पुलिस वाले यानी इन घरों के अंदर क्यों नहीं जा रहे भाई, वो और भी पुलिस वालों को बुला रहे। प्यारी तुझे भूख लगी होगी ना, जल्दी से इस लड़की को खा जा खा जा। अरे नहीं रुक जा, पुलिस वाले की गाड़ी आ गई। ओ सेठ भाई इसने तो खा लिया, लेकिन पुलिस वालों ने भी भाई इस लड़के को मार दिया ना, बेकसूर था यानी टक्कर दे के मार दी। अभी कोई नहीं भाई, यानी बराबर हिसाब हो गया ना, हमने भी एक लड़की को मारा और पुलिस वालों ने भी एक लड़के को मार दिया। ठीक है भाई, तभी मैं सोचूं कि मेरे को मार क्यों नहीं रहा। अरे भाई रुक जा, मेरे को मारे मत, वो देख कैसे गन तान के मेरी तरफ बढ़ रहा है। ठीक है भाई हम लोग तो यहाँ से चलते हैं वरना माहौल बिगड़ जाएगा। पुलिस वाले पता नहीं यार इस तरफ भी आ गए और उस तरफ भी आ गए। अभी पता नहीं ढेर सारे पुलिस वाले आने वाले हैं, मेरे को तो ऐसा लगता है, क्योंकि वो शैतान जब चिल्लाती है ना तो अच्छे अच्छे की फटके हाथ में आ जाती है। चलो भाइयों आप लोग तो यहाँ से निकल लेते हैं, ये पुलिस वाले देख लेंगे।
वैसे इस, अरे नहीं, इतनी भी ज़्यादा भुक्कड़ मत मरी, इसको क्यों मार रही है? नहीं नहीं रुक जा, ये तो इसको भी खा गई भाई। तू कभी मेरे को पुलिस वालों से पकड़ा के छोड़ेगी? अभी खड़ी क्यों है, जल्दी से निकल यहाँ से। पुलिस वाले आ गए तो वो मेरे को जेल में डाल देंगे। तो दोस्तों यार अभी बहुत हुआ, हम लोग ईविल नन की गुद्दी पकड़कर बाहर निकालने वाले हैं। भाई वो तो घर से बाहर ही नहीं निकल रही है, लगता है कि उसको बहुत ज़्यादा डर लग चुका है। मेरे को खुद का ही देखना पड़ेगा भाई उतर के। चलो दोस्तों हम लोग किसी घर के ऊपर चढ़ जाते हैं, ये वाला ठीक रहेगा। इसके ऊपर चढ़ के देखते हैं कि भाई वो मेरे को नजर आती है क्या। चलो भाई अभी देखते हैं कि वो कौन से घर के अंदर है। वैसे यहाँ पे काफ़ी ढेर सारे घर है। चलो जंप लगा के इस घर पे जाते हैं, अभी उस तीसरे वाले घर पे भी जाते हैं, यहाँ से जंप लगा के। ओ मेरा तो कदुआ फूट गया भाई, लेकिन कोई बात नहीं, हमारा खून देखकर इविल नन अपने घर से बाहर जरूर निकलेगी और जैसे ही निकलेगी हम लोग उसको मार डालेंगे। ठीक है भाई, वैसे मेरे पास में एक और प्लान है, हम लोग इन सभी घरों के ऊपर स्टिक बॉम्ब लगा देते हैं, फिर एक साथ बटन दबा के तबाह कर डालते हैं इस पूरे विलेज को ही। पता नहीं भाई मेरे डायनासोर के बच्चे अभी तक क्यों नहीं आए टैंक लेकर, वैसे आते ही हो गए। और जब तक नहीं आते तब तक भाई मैं पूरे घरों के ऊपर स्टिक बॉम्ब लगा देता हूँ। तो दोस्तों काफ़ी इंतजार करने के बाद भी ये लोग टैंक लेके आ ही गए। और बिट्टू देखो भाई अभी भी इसके साथ में नहीं आया, बेचारे के ऊपर इतना भारी टैंक रखा और अकेली लेके आई है। चलो भाइयों अभी उस शैतान का खेल खत्म होने वाला है, क्योंकि मैंने लगा दिया है इन सभी घरों के अंदर स्टिक बॉम्ब। अभी बस बटन दबाने की बारी है और ये सारे के सारे घर उड़ जाएंगे। लेकिन एक सेकंड भाई, मेरे को इस विलेज से बाहर निकलना पड़ेगा, वरना हम लोग भी मारे जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी तेज धमाका होने वाला है। और तुम लोग भाई इस टैंक को छोड़ मत देना मेरी इजाज़त के बगैर, कहीं भाई तुम लोग खुद भी मर जाओ और मुझे भी मरवा दो। अभी पुलिस वाले बोलेंगे ना तभी इन टैंकों को चलाना, ठीक है। वैसे क्या मैं इनके अंदर जाकर इनके ऊपर बैठ सकता हूँ? चलो भाई अभी मैं देखता हूँ कि भाई ये किस तरफ निशाना लगा रहे हैं। हाँ ये तो इस घर की तरफ लगा रहे, लेकिन एक सेकंड भाई रुको तो सही, कहीं चला मत देना। मैं इसके ऊपर बैठने की कोशिश करता हूँ। अंदर क्या है वैसे? ढेर सारे पहिए लगे हुए हैं। चलो भाई अभी मैं इसके ऊपर बैठ गया क्या? कहाँ पे गया मैं? ओ मैं इसके ऊपर बैठ गया और मेरी मेरी सर देखो भाई, मेरा सिर एकदम यानी बीच के अंदर हो गया, टैंक के अंदर भी है और आगे आगे शायद मेरे को दिख रही है। चलो मेरे बच्चों अभी मेरे को बताओ कि ईविल नन आखिर किस घर के अंदर रहती है, क्योंकि मैं तो कंफ्यूज हो गया भाई। यहाँ पे ढेर सारे घर है और मुझे तो पता भी नहीं है कि तुम्हारे स्कूल कौन से घर के अंदर थी। अभी ये मेरे को लेके जा रहे, किस तरफ दौड़ के लेके जा रहे? अरे भाई मैंने सोचा नहीं था कि इस तरफ रहती है ईविल नन। वैसे ये खुद भी कंफ्यूज हो रहे हैं क्योंकि यहाँ पे एकदम हम शक्ल घर है, यानी एक ही तरह के यहाँ पे ढेर सारे घर है और ये खुद भी कंफ्यूज हो रहे हैं। अभी तुमको नहीं पता, मेरे को नीचे उतरने दो, शायद इनको भी पता नहीं है ये किस तरफ जा रहे हैं। मेरे को टैंक के अंदर घुसा दिया। तो दोस्तों हमारे पास में और कोई भी चारा नहीं है इन घरों को तोड़ने के अलावा। वैसे भाई इस गांव के अंदर ढेर सारे इंसान भी रहते हैं, हम लोग उनको मौका देंगे भाई इन घरों को छोड़ने के लिए।
भाई सभी लोग निकल जाओ इन घरों से और हम लोग इन घरों को तोड़ने वाले हैं, उस शैतान को बाहर निकालने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों पिछली वीडियो के शूट आउट ये लोग हैं भाई टीच फास्ट गेमर और भी ढेर सारे लोग हैं जिन्होंने लिखा कि मैं बारह साल का हूँ, मुझे भी शूट आउट दो, लेकिन भाई इन्होंने अपना नाम नहीं लिखा। तो नेक्स्ट शूट आउट जाता है हमारे विवेक कार्तिक यासु शोहांग यास और दूसरी तरफ़ है विराज आरव अबुशा दिलीप अहमद कशीफ और लास्ट में है अंश कृष्णा। तो दोस्तों आप लोग भी जल्दी जल्दी अपने नाम कमेंट में लिखो, आप लोगों को भी शूट आउट मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।